नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं SBI के बारे में। पीएसयू बैंक में सबसे बड़ा बैंक है। इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आ चुके हैं और प्रॉफिट में 81% की बढ़ोतरी हमें देखने को मिल रही है, जबकि एक्सपेक्टेड था कि क्वार्टर वन के रिजल्ट्स खराब आएंगे, उसके बावजूद यहाँ पर रिजल्ट्स हमें अच्छे आते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या है उनका रीजन, साथ ही साथ लेवल्स और टारगेट्स के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो आप देख सकते हैं SBI का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है वन नाइन्टी वन रुपीज़, जो कि 2.63% हमें ऊपर दिखा है। अगर बात करें इसके 52 वीक लो के बारे में तो वो है वन फोर्टी नाइन रुपीज़, जिससे ये अच्छा खासा रिकवर कर चुका है। लेकिन अपने 52 वीक हाई 351 से तो ये अभी भी बहुत ज़्यादा करेक्शन पे ही हमें अवेलेबल है। अगर बात करें इसके मार्केट कैप के बारे में, वैल्यूएशन के बारे में, तो आप देख पाएंगे मार्केट कैप है वन लाख सेवेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास का। पी रेशियो 11.78 है, इंडस्ट्री का पी है 14। अगर बात करें यहाँ पर प्राइस टू बुक के बारे में तो वो है 0.82, यानी कि बुक वैल्यू से भी कम पर अवेलेबल है। डिविडेंड यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। डिलीवरेबल्स की बात करें तो वो है 22.34% की डिलीवरी। अब चलते हैं इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट कैसे आए हैं उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो हम देखने वाले हैं SBI के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट, जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन करोड़ में दिए गए हैं। अगर बात करें यहां पर टोटल इनकम के बारे में तो आप देख पाएंगे टोटल इनकम हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नीचे जाती हुई नजर आ रही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जो कि एक अच्छी बात है। अगर बात करें यहाँ पर इसके नेट प्रॉफिट के बारे में, यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बारे में, तो जो नेट प्रॉफिट निकल कर आता है वो 4,189 करोड़ के आसपास बनकर आया है, जो कि पिछले क्वार्टर में 3,580 करोड़ था, वहां पर भी ग्रोथ देखने को मिली है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो धमाकेदार ग्रोथ यहां पर हमें देखने को मिल रही है। पिछले साल यानी कि जून 2019 के क्वार्टर में 2312 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हमें देखने को मिला था और आप देख सकते हैं उसके मुकाबले अच्छा खासा ग्रोथ हमें दिखाई दे रहा है। तकरीबन 80% से भी ज़्यादा का ग्रोथ हमें प्रॉफिट में दिखाई दे रहा है। लेकिन हमें देखना चाहिए कि क्यों हमें यहाँ पर इतना ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला है, तो उसके पीछे एक बड़ा हाथ है exceptional items. Exceptional items one time gain होते हैं, हर बार नहीं आता, कभी कुछ स्टेक सेल हो जाता है या उसी के कारण हमें यहाँ पर वन टाइम गेन देखने को मिलता है। तो वो वन टाइम गेन देखने को मिला है 1539 करोड़ का। क्या है ये वन टाइम गेन, उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन, लेकिन उससे पहले कुछ एनालिटिकल रेशियोज भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 13.4 हो चुका है, पिछले साल के मुकाबले और पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी बढ़ा है, जो कि एक अच्छी बात है। अगर बात करें यहाँ पर इसके एनपीएस के बारे में तो जो ग्रॉस एनपीएस है वो हमें नीचे होते हुए नजर आ रहे हैं, चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस हो या ईयर ऑन ईयर बेसिस, जो कि एक अच्छी बात है। और नेट एनपीएस की बात करें तो वहाँ पर भी सिचुएशन सुधरती हुई नजर आ रही है। नेट एनपीएस है 1.86% के आसपास, जो कि पिछले क्वार्टर में काफ़ी ज़्यादा था। आप देख पाएंगे यहाँ पर 2.23% और 3.07% दिखाई दे रहे हैं, तो वहां पर भी हमें सिचुएशन सुधरती हुई ही नजर आ रही है।
तो जो एक्सेप्शनल आइटम्स के बारे में हम बात कर रहे थे, जो वन टाइम गेन था वो एक्सेप्शनल आइटम्स देखने को मिला है 1539.73 करोड़ का on sale of certain portion of investment in bank subsidiary SBI life insurance company limited. यानी कि SBI लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में SBI ने माल बेचा है और इसी से 1500 करोड़ के आसपास का वन टाइम गेम हम, गेन हमें देखने को मिला है। सिर्फ इसी कंपनी में नहीं, कितनी और भी कंपनीज में ऐसा देखने को मिल चुका। हमने देखा रिसेंटली रिलायंस में भी वन टाइम गेन देखने को मिला, आईसीआईसीआई बैंक में भी देखने को मिला, और भी कई बैंक्स में हमें और भी कई दूसरे कंपनीज में भी देखने को मिला है। और इसी की वजह से हमें जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। अगर यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के प्रोविजनिंग की बात करें तो यहाँ पर 1836 करोड़ का प्रोविजनिंग किया गया है क्वार्टर वन में। इसके पहले भी प्रोविजनिंग किया गया था, तो टोटल जो प्रोविजन होता है वो है 3008 करोड़ के आसपास का कोविड नाइन्टीन रिलेटेड इश्यूज़ के लिए। तो यहाँ पर ओवरऑल हमने जो रिजल्ट देखे समराइज़ करें तो हमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। जो वन टाइम गेन है उसको हटा भी दे तो हमें यहाँ पर एनपीएस भी कम होते हुए नजर आ रहे हैं, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी सुधरा है जो कि एक अच्छी बात है। प्रोविजनिंग भी किया गया है कोविड नाइन्टीन की वजह से, यानी कि आगे अगर बुरी परिस्थिति आती है तो उसके लिए बैंक पहले से ही तैयारी करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन जो हमें नेट प्रॉफिट में इतना जंप देखने को मिला है, नेट प्रॉफिट में हमें जो इतना ज़्यादा जंप देखने को मिला है वो एक्सेप्शनल आइटम्स की वजह से ही मिला है, यानी कि वन टाइम गेन है, हर बार ऐसा नहीं होने वाला है, इसीलिए ये बात को हमें ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो अब चलिए जाते हैं चार्ट्स पर, वहाँ पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मार्केट में जब भयंकर गिरावट बनी हुई थी तब 150 का सपोर्ट हमें दिखाई दिया था और उसके बाद अच्छी तेज़ी भी देखने को मिली है। 200 के आसपास स्टॉक जाता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन बार-बार उसी लेवल पर हमें रेजिस्टेंस भी फेस करना पड़ रहा है। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो ये अपने 100 डेज के और 200 डेज के मूविंग एवरेज से काफ़ी नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 50.19। आप देख पाएंगे यहाँ पर वीकनेस दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ पर एक स्पाइक देखने को मिला है जो कि दर्शा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में थोड़ी और तेजी हमें देखने को मिल सकती है। आरएसआई के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 53.02। काफ़ी समय से आरएसआई का नंबर एक ही जोन में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। करंटली आरएसआई का नंबर हमें न्यूट्रल टू स्ट्रॉन्ग कंडीशन ही दर्शा रहा है। अगर बात करें इसके एमएसीडी के बारे में तो आप देख पाएंगे एमएसीडी में जो फिलहाल सिचुएशन बनती हुई हमें नजर आ रही है, काफ़ी समय से यहाँ पर कंफ्यूजन का ही जोन चल रहा है। कोई भी प्रॉपर क्रॉसओवर यहाँ पर बनता हुआ नजर नहीं आता है। अगर बुलिश क्रॉसओवर होता है तो थोड़े दिन चलता है, वापस बियरिश हो जाता है, और बियरिश होता है तो थोड़े दिन चलता है, वापस हमें बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिलता है। तो ओवरऑल ज़्यादा कोई यहाँ पर कुछ दिखाई नहीं देता है। ओवरऑल यहाँ पर कंफ्यूजन का जोन ही चलता हुआ नजर आ रहा है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड में हमें जो सिचुएशन बनती हुई नजर आ रही है, मीडियन के आसपास फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अपर बैंड के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद स्टॉक में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है। अपर बैंड का लेवल है का लेवल, मीडियन जो है वो है करंट मार्केट प्राइस के आसपास, लोअर बैंड जो है वो है 182 का लेवल। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर पिवट पॉइंट्स के बारे में, तो आप देख पाएंगे पिवट लेवल है 179 के आसपास का लेवल, जिसके आसपास ही स्टॉक ने सपोर्ट लिया और वापस तेज़ी भी दिखाई। लेकिन जो प्योर रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे रहा है वो 196 के आसपास का रेजिस्टेंस है। ओवरऑल 200 का इसे मेजर रेजिस्टेंस पहले भी फेस करना पड़ा है। ऊपर और भी जाए तो यहाँ पर 213 का लेवल दिखाई देता है, लेकिन सबसे पहले 200 के लेवल को तोड़ना पड़ेगा और वहाँ पर सस्टेन भी होना पड़ेगा। नीचे के लेवल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर 162 का लेवल दिखाई दे रहा है, उससे भी नीचे जाए तो 145 का लेवल भी एज अ सपोर्ट हमें दिखाई दे सकता है। हालांकि इतनी ज़्यादा गिरावट आगे आने वाले कुछ ही दिनों में हो जाएगी, इसके चांसेस काफ़ी कम दिखाई देते हैं। चलते हैं ऑल टाइम चार्ट पर, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कैसी मूवमेंट हमें इसमें ऑल टाइम चार्ट पर देखने को मिली है। तो आप देख पाएंगे पिछले 10 या 12 सालों से ये एक ही जोन में ट्रेड कर रहा है, ज़्यादा तेज़ी इसमें कभी भी हमें देखने को नहीं मिलती। 150 का इसका मेजर सपोर्ट बन चुका है, काफ़ी सालों से 150 तक आता है, वापस हमें तेज़ी दिखाता है, लेकिन 350 के ऊपर जब भी ये जाने की कोशिश करता है तो वहाँ पर स्टॉक को रेजिस्टेंस भी फेस करना पड़ रहा है और वापस हमें गिरावट भी देखने को मिल जाती है। तो इसकी एक रेंज हो चुकी है 150 से 300, 350 जाता है, वापस गिरावट देखने को मिलती है, वापस ऊपर जाता है। तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म का कोई भी पोजिशनल नहीं बना सकते, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पोजिशनल ट्रेड किया जा सकता है। जब भी आपको नीचे के लेवल्स पे स्टॉक दिखाई देता है वहाँ पर पोजीशन बनाइए, और जब भी ये स्टॉक हमें ऊपर दिखाई देता है तो वहाँ से हमें एग्जिट कर लेना चाहिए। ऐसा स्टॉक हो चुका है। इसका रीज़न भी मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि SBI एक पीएसयू स्टॉक है और आपको पता ही होगा येस बैंक में जो स्थिति बनी हुई है, हमें SBI ही आया था एज अ बेल आउट करने, SBI को यहाँ पर एंटर करना पड़ा था। ऐसी सिचुएशन बनती रहती है, कोई भी फाइनेंशियल छोटी मोटी फाइनेंशियल इशू कंट्री में आती रहती है तो SBI को वहाँ पर मदद करने के लिए जाना पड़ता है। इसी वजह से प्रॉफिटेबिलिटी देखने को नहीं मिलती, SBI में ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिलती है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर पोजीशंस के बारे में। अगर आपने यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन बना कर रखी है, आप अभी डीप लॉस में चल रहे हैं, तो जैसा कि मैंने कहा इसकी रेंज है 150 से 300, 350 जाता है, वापस नीचे आ जाता है, तो आपको यहाँ पर ज़्यादा रिटर्न्स तो नहीं मिल सकते, लेकिन आपको कैपिटल अपना वापस रिगेन करने का मौका ये ज़रूर दे सकता है। तो यहाँ पर आप होल्ड कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर नीचे पोजीशन बना कर रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है कि एक रेजिस्टेंस का लेवल है जो कि आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि है 200 का एक लेवल। उसके आसपास स्टॉक बार बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और वापस हमें गिरावट भी देखने को मिल रही है, तो इस लेवल को आपको नज़र में रखना चाहिए। नेक्स्ट है, जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए इसमें पोजीशन बनाकर रखे हैं, जिन जो अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, उनके लिए भी मैं वही कहना चाहूँगा, इसकी रेंज है 150 से 300, 350। तो लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं तो रखिए, लेकिन 300, 350 अगर आपको दिखाई देता है तो वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी करना ज़रूरी है। ये कोई और स्टॉक की तरह नहीं है कि इसे लेकर हम भूल भूल सकते हैं, इसके लेकर 10 साल के बाद देखेंगे तो धमाकेदार ग्रोथ देखने को मिलेगी, ऐसा वाला ये स्टॉक नहीं है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, 250, 300, 350 जाता है तो आप यहाँ से एग्जिट करने के बारे में सोच सकते हैं।
अब बात करें यहाँ पर फ्रेश बाय के बारे में, तो जब ये 150 गया था तभी मैंने कहा था कि इसमें 150 का लेवल बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो यहाँ पर पोजीशन बनाने के बारे में सोचा जा सकता है पोजिशनल ट्रेड के लिए। तो आपको अगर आपने वहाँ पर अगर पोजीशन बनाई है तो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। और अगर आपने अभी भी फ्रेश पोजीशन नहीं बनाई है, आप फ्रेश पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं, तो यहाँ पर जो हमें ट्रेंड दिखाई दे रहा है आप देख पाएंगे सपोर्ट बार बार इसी जोन के आसपास ले रहा है, तो करंट मार्केट प्राइस के आसपास 190 के आसपास इसमें बाइंग की जा सकती है। लेकिन मेरा मानना है पीएसयू बैंक से हो सके उतना दूर रहना चाहिए और पीएसयू बैंक में स्पेशली सिर्फ और सिर्फ अगर बाइंग करनी भी है तो SBI में ही करनी चाहिए, वो हमेशा मैं रिकमेंड करता हूँ, और वो भी बहुत ही ज़्यादा नीचे के प्राइस पर मिलता है तो ही। यहाँ पर रेजिस्टेंस के आसपास जा रहा है, 200 के आसपास का इसका मेजर रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस पे भी आप सोच सकते हैं कि 200 का एक रेजिस्टेंस है, तो वहाँ पर स्विंग ट्रेड के लिए आप ले रहे हैं तो ले सकते हैं, वरना जो मेन लेवल मैं आपको बताना चाहूँगा वो 180 एंड बिलो ही होगा, उसके ऊपर यहाँ पर हमें पोजीशन बनाने से बचना चाहिए, ऐसी मेरी राय रहेगी। 180 के आसपास स्टॉक अगर आपको दिखाई देता है तो एग्रेसिव इन्वेस्टर यहाँ पर बाइंग के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन जो पेशेंट इन्वेस्टर हैं, कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, वेट करना चाहते हैं, उनके लिए 170 एंड बिलो के लेवल ही अच्छे रहेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.